हाँ जी, चलिए जी, Literary Terms देख रहे हैं हम लोग। चलिए लास्ट पार्ट है भाई Literary Terms का हमारा, है ना। तो कहाँ तक हुए थे क्वेश्चंस? ठीक, ये शायद मेरे ख्याल से एक्सरसाइज पूरी हो गई है, देख लेते हैं। चलिए जी, क्वेश्चन कहाँ तक हो गए? थर्टी टू तक हो गए थे, ये हो गया था। चलिए, डिडक्टिव क्या होता है? मॉरल लेक्चर। एनवी क्या होता है? बोर्डम। बैंड वैगन क्या होता है? हैं जो सब लोग सब मानते हैं। फिर हम मेटाफर हमारे लिए हो गया था, ठीक है जी। चलिए थर्टी थ्री नंबर क्वेश्चन है। चलिए बैठ जाइए, बैठ जाइए, शाबाश। हाँ भाई, what do we call to a seemingly contradictory statement that is actually true? देखें भाई, लिखें लिखें, शाबाश, परिभाषा लिखें, अच्छा है। अब डेफिनेशन को पढ़ना हमारा काम है कि हम उसको कितना अच्छे से पढ़ते हैं। हाँ जी, सीमिंगली कॉन्ट्राडिक्टरी स्टेटमेंट का मतलब क्या होता है? हाँ जी, विरोधाभासी स्टेटमेंट, सीमिंगली का मतलब प्रतीत होता है, ऐसा प्रतीत होता है, विरोधाभासी है जो कि एक्चुअली ट्रू है। क्या बोलेंगे उसको? देखिए परिभाषा देखिए आप, हाँ पैराडॉक्स कहेंगे उसे, बिल्कुल। कॉन्ट्राडिक्शन, पैराडॉक्स सब रिलेटेड वर्ड्स हैं। ऑक्सीमोरॉन किसे बोलते हैं? जब कॉन्ट्राडिक्टरी वर्ड्स को एक साथ रखा जाए। एलिट्रेशन क्या होता है? हाँ ठीक है, एक कैनिंग आजकल नहीं देखते हैं, ओल्ड यूज है। हाँ जी, seemingly contradictory statement that is actually true, क्या बोलते हैं? पैराडॉक्स। हाँ जी, नेक्स्ट देखें भाई, लिखे, लिख लिया कि सबने? ये लिख लिया आराम से।
तो इन टर्म्स को एक बार दोबारा आपने पढ़ना है सबको, है ना, सब टर्म्स को एक एक बार पढ़ना है, सबके एग्जाम्पल्स। ये जो हमने एक्सरसाइज लिखी है इसमें हमने ये दोबारा इसलिए लिखे हैं ताकि क्वेश्चन किस फॉर्म में आते हैं, समझ रहे हैं। हाँ, हमने एक चीज़ पढ़ ली है लेकिन वो एक ऐसे तरीके से पूछी जाती है कि हमें लगता है कि ये तो हमने पढ़ी नहीं है। हमने एक चीज़ पढ़ रखी है वही पूछी है हमसे, लेकिन उसको पूछे जाने का तरीका, समझ रहे हैं, क्वेश्चन का फ्रेजिंग बोलते हैं उसको। क्वेश्चन का फ्रेजिंग थोड़ा सा अलग तरीके से हो जाता है। चलिए, हाँ जी, is a term which is used to characterize a thing, person और आइडिया। बहुत अच्छा डेफिनेशन है, लिखें शाबाश, और बताएंगे क्या है। मैं क्या कह रहा हूं, हमारी पढ़ी हुई चीजें हमसे पूछी जा रही हैं। लिखें शाबाश, लिखो, बोलिए भाई क्या है परिभाषा, क्या है? Is a term which is used to characterize. यहां पर कैरेक्टराइज का मतलब क्या है? विशेषता बताना। देखिए शब्द कौन सा यूज किया है, बात ही शब्दों की है। कल हमने लिखा था एक, क्या लिखा था? डेलिबरेट। एक लिखा था इंटेंशनल एग्जैजरेशन है, डेलिबरेट है। ये क्या होते हैं? जानबूझकर अपनी तरफ से, है ना। तो शब्दों की बात बड़ी इंपॉर्टेंट है। कैरेक्टराइज का मतलब है विशेषता बताना। किसी पर्सन या आइडिया के विशेषता कौन बताता है? एपिथेट बताता है। एपिथेट को हम क्या बोलते हैं? हाँ दोबारा लिख लें, एपिथेट एक विशेषण है, एपिथेट एक एडजेक्टिव है, एडजेक्टिव है जो नाउन या, हाँ जी, प्रोनाउन की क्या बताता है? बस नाउन या प्रोनाउन की विशेषता बताता है। That qualifies a noun और a pronoun. Epithet is an adjective which qualifies a noun or a pronoun. Is an adjective which qualifies a noun or a pronoun, है ना। विशेषण कौन होते हैं? जो संज्ञा या सर्वनाम की क्या बताते हैं? विशेषता बताते हैं। अब उसने कहीं भी ये बिल्कुल अलग लगता है क्योंकि यहां पर उसने वर्ड कौन सा यूज कर लिया, सारी डेफिनेशन ही गई हमारी, समझ रहे हैं। चलिए, तो फार्स क्या होता है? फार्स एक फनी प्ले होता है। हाँ जी, कौन सा प्ले है? Funny play. चलिए जी, व्हाट इज एनेक्डोट लिखें भाई, व्हाट इज एनेक्डोट, इसका परिभाषा ये D, a brief recounting of a single relevant episode और या या एन एम्यूजिंग और एंटरटेनिंग स्टोरी।
एन अम्यूजिंग और एंटरटेनिंग शॉर्ट स्टोरी, छोटी कहानी। एनेक्डोट को हिंदी में क्या बोलते हैं? किस्सा या कहानी। एक किस्सा याद आ गया तो एनेक्डोट को शॉर्ट प्ले नहीं बोलते हैं, पोएम नहीं होती है, लिटरेरी एज नहीं है कोई। A brief recounting of a single relevant episode. Literature का नोटबुक सबका अलग होना चाहिए भाई, उसी नोटबुक में ग्रामर, उसी में सब कुछ एक ही साथ लिखेंगे तो नहीं समझ में आएगा। लिटरेचर का नोटबुक अलग होना चाहिए। कोई एक दो दिन क्लास में आ रहा है तो हमारे पास में एक ग्रामर हमारा सेक्शन चल रहा है, उसका नोटबुक अलग होना चाहिए, लिटरेचर का अलग होगा, ठीक है। हाँ, थोड़ा ऑर्गेनाइज तरीके से काम करेंगे तो बेहतर रहेगा। हाँ भाई, एनेक्डोट किसे बोलते हैं? हाँ जी, शॉर्ट या अम्यूजिंग स्टोरी। छोटी छोटी लाइंस हमने कल वन लाइनर देखे थे, मैं दोबारा पूछ रहा हूं, देखता हूं कौन बताता है। एपिटेफ क्या होता है? हैं? हाँ, इंग्लिश में बोलो, हिंदी में क्यों बोलने से क्या हो जाएगा? हाँ, इंग्लिश में ही आएगा ना आपको क्वेश्चन, या हिंदी में आएगा? ये पता नहीं है किस में आएगा, ठीक है, तो इंग्लिश में पढ़ो उसको, ठीक है। इंस्क्रिप्शन ऑन ग्रेव क्या होता है? एपिटेफ होता है। एपिग्राफ क्या होता है? Quotation in the beginning of a book. Epitome क्या होता है? पैराडाइम होती है, उत्तम उदाहरण, परफेक्ट एग्जाम्पल किसी चीज का, क्या बोलेंगे? एपिटोम। फिर एपीलॉग क्या होता है? किसके एंड में? बुक के, नॉवल के एंड में। और प्रोलॉग क्या होता है उससे? हाँ, उससे पहले होता है। कल एक वर्ड लिखा था एसेंडाइटॉन क्या होता है? बहुत बढ़िया। कोऑर्डिनेट कंजक्शन जो आपकी हैं, एंड है, और है, बट है, उनके बिना जब सेंटेंस लिखा जाता है तो उसे क्या बोलते हैं? उसे बोलते हैं एसेंडाइटॉन। किसका एग्जांपल है? हाँ, एसेंडाइट। चलिए जी, खैर हाँ भाई, एनेक्डोट किसे बोलेंगे? हिंदी में क्या बोलते हैं? जैसे मैंने बात करते करते मैंने कहा किस्सा याद आ गया, तो एनेक्डोट है। बहुत सारे किस्से हैं मेरे पास में, तो बहुत सारे एनेक्डोट्स हैं, लेकिन परिभाषा बहुत अच्छी है। जनरल परिभाषा इसकी क्या है? एन अम्यूजिंग और एंटरटेनिंग शॉर्ट स्टोरी, एक मजेदार किस्सा कोई, उसे एनेक्डोट बोलेंगे। इंग्लिश में क्या कहा हमने, देखिए इधर क्या कहा, a brief recounting of a single relevant episode. चलिए जी, हाँ जी, what do you mean by didactic? कल लिखा था हमने, क्या होता है डिडैक्टिक? मॉरल लेक्चर। दोबारा देखो इसकी परिभाषा देखिए, दोबारा लिखो, डिडैक्टिक किसे कहेंगे? इसका आंसर बी होगा। A term that we use to describe a fiction और non fiction that teaches a moral lesson. नैतिक शिक्षा जो देता है उसे हम बोलते हैं डिडैक्टिक।
उपदेश देना, डिडैक्टिक आयरनी, सॉरी डिडैक्टिक, उपदेश देना। एक टर्म, टर्म का मतलब क्या होता है? शब्द। जैसे कल एक वर्ड लिखा डिक्शन, क्या होता है डिक्शन? वर्ड चॉइस, वर्ड नहीं होते हैं डिक्शन, क्या होता है? हाँ, अब देखो डिक्शन शाब्दिक अर्थ शब्द होता है, लिटरेचर में इसका मतलब होता है वर्ड चॉइस, है ना। आपका डिक्शन क्या है, क्या वर्ड बना था डिक्शन से? हाँ, डिक्शनरी, जो शब्दकोश है। तो डिक्शन एक लेखक का, कवि का शब्दों का चयन है, वर्ड चॉइस है। चलिए, a term that we use to describe a fiction और non fiction that teaches a moral lesson. Moral lesson का मतलब नैतिक शिक्षा। चलिए जी, ड्रामेटिक आयरनी कौन सी है? ऐसी आयरनी जो ड्रामा में है, that is dramatic irony. Irony क्या होती है? एक राजा कहानी में भीख मांग रहा है, है ना, एक भिखारी जो है वो राजा बन गया, ड्रामेटिक आयरनी, विडंबनाओं से भरी हुई जो है वो। जेनर क्या होता है? फॉर्म होती है, जेनर आगे देखेंगे हम लोग। चलिए जी, I want कि ये जो क्वेश्चंस हैं आपके जो हमने लिखे हैं, है ना, इनका प्रिंट भी मिल सकता था, लेकिन ये लिखे हैं हमने एक एक क्वेश्चन, इसे आप पांच सात बार पढ़ दें, ठीक है। इसे पांच सात बार पढ़ देंगे वर्ड्स को, थोड़ा सा ठीक रहेगा, हमें पता रहेगा अभी क्वेश्चन किस तरीके से पूछा जाता है। चलिए जी, तो भाई ये हमारी एक एक्सरसाइज पूरी होती है। हाँ भाई, या तो कोई क्वेश्चन? बढ़े आगे? अरे बढ़े आगे क्या? चलिए बढ़ना ही पड़ेगा। हाँ सेम है। अब देखो आगे अभी आज देखेंगे, बड़ा इंपॉर्टेंट है ये, छोटे छोटे वर्ड्स, छोटे छोटे वर्ड्स। क्लिशे इतना कॉमन है, आम है, बैंड वैगन इतना कॉमन नहीं है, बातें वही हैं, ठीक है। एक ऐसी टर्म जिसका बहुत ज्यादा इस्तेमाल किया गया और इस एक ऐसी चीज जिसका इस्तेमाल बहुत ज्यादा नहीं किया गया। तो क्लिशे कौन से वर्ड्स हैं जो आम तौर पर हम यूज करते हैं? बैंड वैगन भी क्लिशेज हो सकते हैं, लेकिन वो बहुत ज्यादा यूज नहीं किए जाते हैं, और कोई फर्क नहीं है। लिखें भैया, आज का हमारा Literary Term है कंसीट। कंसीट, कंसीट, टाइम से आओ, जल्दी आओ। हाँ जी, कंसीट का हिंदी शाब्दिक अर्थ क्या होता है? हैं? कंसीट का डिक्शनरी डिफाइन करती है दंभ।
दंभ का मतलब होता है, क्या होता है दंभ? घमंड। हाँ जी, दंभ। कल एक वर्ड लगा था ह्यूब्रिस एंड हाइब्रिस। क्या होता है ह्यूब्रिस? कल ही बड़ा है, थोड़ा सा पढ़ लेते, इतना सा तो। निर्लज्जता, उस ट्रेजेडी के हीरो की, उसकी निर्लज्जता और उसका प्राइड, उसका घमंड, ओवरवेलमिंग, बहुत ज्यादा घमंड, जो उसका क्या लेके आता है, उसका अंत लेके आता है। तो वैसे ही कंसीट शाब्दिक अर्थ तो घमंड होता है, कंसीट होता है, झूठा घमंड। दंभ का मतलब होता है ऐसा घमंड, ऐसा दृष्टिकोण जिसमें बहुत ज्यादा घमंड है लेकिन उसका आधार कुछ नहीं है, वैसे ही फालतू का, यूजलेस, उसे कंसीट बोलते हैं। लिटरेरी टर्म में कंसीट जो है ऐसा माना है कि वो कॉन्सेप्ट से बना है। सुनेंगे पहले और फिर हम लोग लिखेंगे ना, पहले दस मिनट सुन लें तो लिखना थोड़ा आसान रहेगा, पता भी रहेगा क्या लिख रहे हैं। कंसीट का मतलब है दम्भ, सॉरी, कंसीट का लिटरेचर में जो है वो ऐसा माना जाएगा कि वो कॉन्सेप्ट से बना है। कॉन्सेप्ट का मतलब हमारा क्या होता है, विचार होता है। कॉन्सीट बना है कॉन्सेप्ट से, है ना। तो कॉन्सीट वर्ड यूज किया गया मेटाफिजिकल पोएट्स के द्वारा। मेटाफिजिकल पोएट्स ने इसे यूज किया इतना ज्यादा कि ऐसा कहा जाता है कि मेटाफिजिकल पोएट्स की ही देन है, है ना। मेटाफिजिकल पोएट्स कौन थे? John Donne, Henry Vaughan, Andrew Marvell, ये सारे क्या थे? मेटाफिजिकल। मेटाफिजिकल टर्म दिया किसने? सैमुअल जॉनसन ने, है ना। एटीन सेंचुरी के क्रिटिक हुए हैं। सैमुअल जॉनसन का साहित्य में योगदान बहुत ज़्यादा है, क्योंकि इनका जो शेक्सपियर का जो इन्होंने जो लिखा और इन्होंने बाकी जितना क्रिटिसिज्म लिखा, क्रिटिक हैं ये, एक राइटर या पोइट नहीं है, आलोचक हैं, एक क्रिटिक हैं। इन्होंने नाम दिया मेटाफिजिक्स, मेटा और फिजिक्स, है ना। जैसे मेटाफॉर, जैसे मेटा और फॉर, क्या मतलब होता है मेटा का? मेटा का मतलब कैरी ऑन नहीं होता है, मेटा का मतलब बियॉन्ड होता है। फिर फॉर का मतलब क्या होता है? Carry on. देखो जो थोड़ा पढ़ रहे हैं वो थोड़ा सा और पढ़ लें, है ना, तो क्लैरिटी आएगी, पारदर्शिता आएगी, अच्छा लगेगा आपको। चलिए, वैसे ही मेटा का मतलब बियॉन्ड, फिजिकल मतलब शारीरिक, तो जो हमारी समझ से थोड़ा सा दूर का है वो मेटाफिजिकल है। वो क्या है? हाँ, मेटाफिजिकल है। मेटाफिजिक, मेटाफिजिकल जो पोइट्री है, जो मेटाफिजिक्स जो है, जो ब्रांच है लिटरेचर की, जैसे एक रोमांटिक एज हुआ, वैसे ही ये सेवनटीन सेंचुरी के पोएट्स थे सारे, जिसका फादर कहा जाता है जॉन डन को। मेटाफिजिकल का मतलब हुआ इनकी पोइट्री ऐसी थी जो आम आदमी की समझ से बाहर थी।
इन्होंने ऐसे अलंकार, ऐसी मेटाफर, ऐसी एलिगरीज, ऐसे एल्यूजन्स, ऐसे कंसीट्स यूज किए जो आम आदमी के बस में ही नहीं थे कि क्या कहना क्या चाह रहा है कवि उस समय के अंतराल में। समकालीन अगर हम पोएट्स देखें, उन्होंने बड़े अच्छे तरीके से लिखा। मेटाफिजिकल पोएट्स जो थे, सैमुअल जॉनसन ने कहा कि इन्होंने जो लिखा वो आम आदमी की समझ और उसकी जो सेंसेस हैं उससे बहुत बाहर की चीज है, इसलिए मतलब रिलेटेड है, इसलिए थोड़ा सा देखेंगे, बाकी उसमें डीप नहीं जाएंगे, इसलिए उसे कहा मेटाफिजिकल पोएट्स। तो कॉन्सीट जो है वो मुख्यतया primarily, chiefly, mainly metaphysical poets के द्वारा यूज की गई, और मेटाफिजिकल पोएट्स नाम दिया किसने? हाँ, अब इंपॉर्टेंट बात है, कंसीट है क्या? कंसीट एक एक्सटेंडेड मेटाफर है। अब कौन बताएगा कि एक्सटेंडेड, फिर मेटाफर आ गया ना, अब इसको लास्ट में क्यों देखते हैं, उसका भी एक कारण है। देखिए भैया, एक्सटेंडेड मेटाफर हम किसे बोलते हैं? बहुत बढ़िया है, बताइए एक्सटेंडेड मेटाफर, एक ही स्टूडेंट ने बताया, शाबाश। हाँ ठीक है, हैं बहुत बढ़िया, ठीक है। ओवरली मींस जो <coughs> सॉरी जो कंटिन्यू करती है एक से ज्यादा लाइन में, वो एक्सटेंडेड मेटाफर है। एक पूरे स्टेंजा में कंटिन्यू किया तो उसे क्या कहा मैंने? एक्सटेंडेड मेटाफर कह दिया, राइट। जो एक लाइन में नहीं, कितनी लाइंस में है? दो लाइन में है, पूरे स्टेंजा में है, दो स्टेंजा में है, तो उसे क्या कह दिया? एक्सटेंडेड मेटाफर कह दिया। कंसीट एक एक्सटेंड कंसीट एक एक्सटेंडेड मेटाफर है। जो सबसे पहला वर्ड है, अगर वो मेटाफर है तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है कंपैरिजन है। इसका मतलब कंसीट में मैं क्या करूंगा? कंपेयर करूंगा। अगर वो मेटाफर है तो इसका मतलब आपकी चीजें कैसी होंगी, उसमें कोई दोहरा नहीं है, वो सारी चीजें सेम है क्योंकि मेटाफर ही है। आपको मेटाफर पता है क्या होता है? पंद्रह दिन हो गए मैं मेटाफर को रिपीट करते हुए, है ना। तो मेटाफर किसके बीच में कंपैरिजन है? दो चीजों के बीच में। दो कैसी चीजों के बीच में? तो कंसीट भी दो अनलाइक जो चीजें अनरिलेटेड हैं, एक दूसरे से संबंधित नहीं है, उनके बीच की तुलना है। लेकिन कंसीट जो तुलना मेटाफर और सिमिली से किस तरीके से अलग है, उसमें एक वर्ड आता है अनयूजुअल, उसमें एक वर्ड आता है स्ट्रेन्ड, उसमें एक वर्ड आता है एबनॉर्मल, उसमें एक वर्ड आता है स्ट्रेंज। ये शब्द शामिल होंगे कॉन्सीट में। बहुत बारीक डिफरेंस नहीं होगा। अभी हम, अभी हमने कहा कि ये वर्ड बहुत ही मतलब पोएट पर डिपेंड करता है कि उसने कंसीट को यूज किया, बहुत बारीक डिफरेंस रहता है, लेकिन फिर भी हम कोशिश करेंगे इसको समझने की। हाँ जी, असामान्य है, एक ही बात क्या है जी, इन सबका मीनिंग क्या है? असामान्य है। मेटाफिजिकल पोएट्स ने जब कंसीट को यूज किया तो सबसे पहला सवाल स्टूडेंट्स के मन में आना चाहिए, क्यों किया? कंसीट की जरूरत क्या थी? मेटाफर और सिमिली से काम नहीं चल रहा है क्या? इतने सालों से चल ही रहा था। तो कंसीट का यूज मेटाफिजिकल पोएट्स ने इसलिए किया कि उन्हें लगा कि मेटाफर और सिमिली तो बहुत बोरिंग टर्म है, एक बहुत ऑर्डिनरी टर्म है चीजों को कंपेयर करने की। तो उन्होंने कंसीट को इंट्रोड्यूस किया जो मेटाफर और सिमिली से बहुत आगे के कंपैरिजन थे, एक ऐसे कंपैरिजन थे जो आम आदमी शायद उनको रिलेट नहीं कर सका, और इसलिए उनको किसका नाम दिया गया? कंसीट का। तो कंसीट क्या है? एक्सटेंडेड मेटाफर है। एक और एक्सटेंडेड मेटाफर का नाम कौन बताएगा? बहुत बढ़िया, ठीक है। लेकिन ये सारे क्या होंगे अपने आप में? सारे अपने आप में क्या हैं? मेटाफर हैं। कंसीट को हम कौन सी मेटाफर बोलते हैं? एक्सटेंडेड मेटाफर। ये मेटाफर ही है, लेकिन ये क्या है? अनयूजुअल है। क्या है? स्ट्रेंड है। क्या है? क्या है? इन सभी शब्दों का मीनिंग क्या होगा? असामान्य है और अजीब है। तो फिर कॉन्सीट क्या है? देखिए मेरे ध्यान से, दो कॉन्सीट मुख्यतः हम यूज करते हैं। सबसे पहले तो हम पेट्रोर्कन कॉन्सीट पढ़ते हैं और दूसरा पढ़ते हैं मेटाफिजिकल कॉन्सीट। हाँ भाई, पेट्रोर्कन कंसीट कौन सा है? जो पेट्रोर्कन सोनेट में है। हाँ भाई, कॉन्सीट चीफली किस में यूज होगा? चीफली मतलब पोइट्री में यूज होगा, कविताओं में यूज होगा। हाँ जी, किस में यूज होगा? पोएम्स में यूज होगा। क्या? कॉन्सीट। कॉन्सीट जो कि एक क्या है? एक एक्सटेंडेड मेटाफर है। वो किस में यूज होगा? पोएम्स में। वो दो तरीके के कॉन्सीट्स हम देखते हैं, पेट्रोर्कन कंसीट और पेट्रोर्कन कंसीट वो हैं जो पेट्रोर्कन सोनेट्स में इस्तेमाल होते हैं। मेटाफिजिकल कॉन्सीट वो हैं जो मेटाफिजिकल, बस इतनी सी बात है, मेटाफिजिकल पोएट्स ने जो इस्तेमाल किए उन्हें क्या बोलते हैं? मेटाफिजिकल कंसीट। जो पेट्रोर्कन सोनेट्स में इस्तेमाल हुए वो क्या है? पेट्रोर्कन कंसीट। पेट्रोर्कन सोनेट आपको पता है, वो हमने देख लिया है। चलिए जी, लेकिन ये इंपॉर्टेंट नहीं है। इंपॉर्टेंट बात क्या है, देखें मेरे ध्यान से। इंपॉर्टेंट बात है इसके एग्जांपल्स। कैसे एक बहुत ही बारीक लाइन है मेटाफर और कंसीट में। जैसे एक बड़ी बारीक लाइन है मेटाफर और सिमली में। क्या बारीक लाइन है बताइए? हाँ, लेकिन उनका आइडेंटिफिकेशन बड़ा आसान है। मैं सिमली को बड़ी आसानी से पहचान सकता हूं कि सिमली है कि मेटाफर है, लेकिन मुझे मेटाफर और कॉन्सीट को पहचानने में थोड़ा सा अपनी सेंसेस को एक्टिव करना पड़ेगा। मैंने कहा कि हम मेटाफर क्या है, तुलना करते हैं, तुलना करते हैं। एक फादर अपने बेटे के लिए कह रहा है he is the apple of my eye. मैं अपने फादर के लिए कह रहा हूं कि ही इज आवर वॉल, हमारी दीवार है, हम पर कोई अटैक नहीं कर सकता है, हमारी सुरक्षा कर रहे हैं। हाँ भैया, एम राइट, क्लियर है? तो जो अर्थ है वो हमारी क्या है? मदर है। हमने धरती को क्या बना दिया? माँ बना दिया। तो वो सारे क्या हैं? वो सारे मेटाफर के एग्जाम्पल्स हैं। हाँ जी, राहुल द्रविड़ एक दीवार है, मेरा दोस्त एक चट्टान है, वो एक लायन है, वो एक हॉर्स है, महाराणा प्रताप एक लायन था। हाँ जी, क्लियर है? एक व्यक्ति एक फॉक्स है, एक व्यक्ति आपका दोस्त बहुत चालाक है, तो आप कहेंगे ये तो लोमड़ी है, तो उसको क्या बना दिया हमने? फॉक्स बना दिया। क्या कर दिया हमने? मेटाफर है। एग्जाम्पल है मेटाफर के। मैं कह रहा हूं, हाँ क्या कहा? तो जॉन डन ने कहा, जॉन डन की जो बिलवेड हैं और उसका जो लव है उसको उसने वेस्ट इंडीज के स्पाइसेस से कंपेयर किया, मसालों से।
तो वो क्या है? वो कंसीट है, है ना। जहां पर मैं कह रहा हूं कि दो बिलवेड जो हैं वो क्या हैं, उनको प्रकार के जो दो नुकीले पॉइंट्स होते हैं उनसे कंपेयर कर रहे हैं हम लोग, है ना। मैं क्लाउड्स जो हैं, बादल जो होते हैं, उनको मैं बेल्स से कंपेयर कर रहा हूं, समझ रहे हैं क्या है? मतलब अनलाइक चीजें होनी चाहिए। ओवरऑल एक थोड़ा सा देख लें कि मैंने व्यक्ति जो हैं, सुने ध्यान से, व्यक्ति जो आकाश में गए, मैंने उनको देखा और उनको कंपेयर किससे किया? जैसे मंदिर में क्या होती हैं, बेल्स होती हैं। ऐसा कंपैरिजन जो बिल्कुल अलग है, जो हमारी सेंसेस को अपील, मतलब जनरली हम जो जनरल कंपैरिजन्स होते हैं उनको हम नहीं देखते हैं, वो कंसीट होते हैं। अब सुनना भी ध्यान से, आप अपनी, अब इसको समझना पड़ेगा, लिखना बड़ा आसान हो जाएगा। आप अपनी जो डे टू डे लाइफ है, है ना, उसमें जो कंपैरिजन करते हैं वो सारे के सारे मेटाफर है, है ना। मैंने कहा घोड़े की तरह से खा रहा है एक आदमी, बहुत ज्यादा खा रहा है, अरे घोड़े की तरह से खा रहा है तो वो क्या है? मेटाफर है। आप जितने भी मेटाफर्स का यूज डे टू डे लाइफ में करते हैं वो सारे के सारे क्या हैं? मेटाफर हैं, जो कॉमन है, हर आम आदमी यूज करता है। लेकिन जहां पर आपको आपका कंपैरिजन थोड़ा सा अनयूजुअल हो जाता है, हाँ जी, आपका कंपैरिजन क्या होता है? अनयूजुअल हो जाता है, वो किसका एग्जाम्पल होता है, है ना। जैसे मैंने कहा कि एक जो हार्ट ब्रोकन है, टूटा हुआ दिल जो है, वो एक डैमेज क्लॉक की तरह से होता है। ये बात हमने नहीं सुनी है, हमने नहीं सुनी है क्योंकि अजीब बात है। ये अजीब बात होते ही हमने क्या कह दिया कि कंसीट है। मैंने कहा महाराणा प्रताप युद्ध में एक शेर की तरह से लड़ा, आम बात है, हम देखते हैं कि किस तरीके से महाराणा प्रताप के लिए कहा जाता है, क्या कहा जाता है। मैंने कहा जो शेरशाह सूरी था वो फॉक्स था, बहुत चालाक था, लोमड़ी था। हमें पता है कि उसने बड़ी चालाकी से आधे युद्ध तो किससे जीते? हाँ, चालाकी से जीते, धोखेबाजी से जीते। अलाउद्दीन खिलजी ने आधे युद्ध धोखेबाजी से जीते, वो क्या था एक। तो इस तरीके की चीजें जो इर्द गिर्द हमारे डे टू डे लाइफ में हम क्या करते हैं, हाँ <coughs> डे टू डे लाइफ में यूज करते हैं। हम कहते हैं एक आदमी है जो गधे की तरह से काम कर रहा है, है ना, मेटाफर है ये। हम कहते हैं ना आदमी एक मजदूर है तो वो कहता है कि मैं सारा दिन तो गधे की तरह से काम करता हूं। तो ये बातें हम सुनते हैं, लेकिन ऐसी बातें जो हम जनरली नहीं सुनते हैं, ऐसी बातें जो हमारे लिए थोड़ी सी स्ट्रेंज और अनयूजुअल होती हैं, वो मेटाफर क्या कहलाती है? वो मेटाफर कंसीट कहलाती है, है ना। तो इसमें बहुत बारीक फर्क है, छोटा सा, यूजुअल और अनयूजुअल का। तो क्या हम कंसीट को मेटाफर कह सकते हैं? कह सकते हैं, है ना। तो मैं फिर कहूंगा कि मेटाफर फिर एक बड़ी ही ब्रॉड टर्म है जिसमें हमने बहुत सारे चीजें देखी थी। सबसे पहले हमने क्या देखा था? सिमली देखी थी। फिर हमने देखा था है ना, फिर हमने एल्यूजन देखा था, फिर हमने एनालॉजी देखी थी, और फिर हमने क्या देखा था? अब कंसीट हमने सबसे लास्ट में इसलिए रखा है क्योंकि ये सब कंपैरिजन्स हम लोग सब जानते हैं। कॉन्सीट एक ऐसा कंपैरिजन है जो शायद हम उससे परिचित नहीं होते हैं और बिल्कुल हमारे लिए क्या लगता है, नया कंपैरिजन लगता है। चलिए लिखेंगे भी, कंसीट के लिए लिखें। हाँ भाई लिखेंगे। कंसीट एक फिगर ऑफ स्पीच है, कंसीट एक फिगर ऑफ स्पीच है। Conceit is a figure of speech in which, sorry, conceit is a figure of speech which is also known as extended metaphor. Conceit एक फिगर ऑफ स्पीच है जिसे एक्सटेंडेड मेटाफर कहा जाता है, जिसे एक्सटेंडेड मेटाफर भी कहा जाता है। कंसीट एक फिगर ऑफ स्पीच है जिसे एक्सटेंडेड मेटाफर भी कहा जाता है। Conceit is a figure of speech which is also known as extended metaphor. Extended metaphor भी कहा जाता है। कॉन्सीट मेटाफर की भांति, कॉन्सीट मेटाफर की भांति, conceit comma like a metaphor, फिर कॉमा, कंसीट मेटाफर की भांति दो असमान वस्तुओं के बीच तुलना है, वस्तुओं के बीच तुलना है। Conceit comma like a metaphor comma is comparison between two unlike things, comparison between two unlike things. Conceit comma metaphor, uh, like a metaphor is comparison between two unlike things. Metaphor की भांति दो असमान, हाँ जी, दो असमान वस्तुओं के बीच तुलना है। असमान को हम क्या कह सकते हैं? अनलाइक। असमान को कह सकते हैं अनरिलेटेड। कैसी? हाँ, अनरिलेटेड, अनपैरेलल्ड, जो पैरेलल नहीं है, समानांतर नहीं है, एक जैसी नहीं है, सिमिलर नहीं है, डिसिमिलर है। कितने सारे वर्ड्स यूज कर सकता है वो क्वेश्चन बनाने के लिए। चीजें डिसिमिलर हैं, चीजें अनलाइक हैं, चीजें अनरिलेटेड हैं, चीजें अनपैरेलल्ड हैं। समझ रहे हैं? चलिए जी, तो वही कंसीट क्या है? मेटाफर की भांति दो असमान वस्तुओं के बीच तुलना है, किंतु कंसीट से जो तुलना होती है वह, the comparison which conceit brings, the comparison which conceit brings <clears throat> is, <clears throat> the comparison which conceit brings is, किंतु कंसीट से जो तुलना होती है, अब इंग्लिश में लिखना पड़ेगा, हिंदी के वर्ड्स नहीं है ना, इसलिए कंसीट से जो तुलना होती है वह स्ट्रेन्ड, अनयूजुअल वह स्ट्रेंज होती है। The comparison which conceit brings is strained, unusual and strange. किंतु कंसीट से जो तुलना होती है वह स्ट्रेन्ड, अनयूजुअल वह स्ट्रेंज होती है। कॉन्सीट मेटाफर की भांति, कॉन्सीट मेटाफर की भांति, मेटाफर की भांति कॉमन कंपैरिजन नहीं फॉलो करती। Conceit unlike metaphor, conceit unlike metaphor does not follow. Hmm. क्यों कंपैरिजन होगा, है तो मेटाफर ही, पर्सोनिफिकेशन क्यों होगा भाई? कंपैरिजन है, कंपैरिजन मेटाफर है पूरे तरीके से, 100%, कोई मिलावट नहीं है इसमें। हाँ, क्या लिखा भाई? Conceit like, sorry, unlike metaphor does not follow common comparison, does not follow common comparison. देखिए भाई, एक एक लाइन ध्यान से सुनेंगे, है ना। क्या लिखा भाई? किंतु कंसीट से जो तुलना होती है वह स्ट्रेन्ड, अनयूजुअल और कैसी होती है? स्ट्रेंज होती है। कॉन्सीट मेटाफर की भांति कॉमन कंपैरिजन, कॉमन कंपैरिजन मतलब क्या हो गया? आम, आम तौर पर जो हम कंपैरिजन देखते हैं, किसी व्यक्ति को क्या बनाया जाता है, जानवर, चट्टान, पहाड़, शेर, घोड़ा, ऊँट, गधा, वो कंपैरिजन इसमें नहीं होते हैं। तो इनके कंपैरिजन कैसे होते हैं? स्ट्रेन्ड होते हैं। स्ट्रेन्ड का मतलब स्ट्रेस्ड होते हैं। और कैसे होते हैं? अनयूजुअल होते हैं। और कैसे होते हैं? स्ट्रेंज होते हैं। हाँ जी, तो कंसीट मेटाफर की भांति कॉमन कंपैरिजन नहीं फॉलो करती है। लिखें भाई, जब कवि, जब कवि अपनी प्रेमिका की तुलना वेस्ट इंडीज के मसालों से करे, हाँ जी, when the poet compares his beloved to the spices of the West Indies, when the poet compares his beloved to the spices of the S P I C I E S, C E S, S P I C E S, to the spices of West Indies, comma, जब कवि अपनी प्रेमिका की तुलना वेस्ट इंडीज के मसालों से करे, हाँ जी, जब, जब किसी, जब किसी युगल की तुलना कपल, जब किसी युगल की तुलना प्रकार, प्रकार क्या होता है? कॉम्पास, प्रकार के दो तुलना प्रकार के दो नुकीले पॉइंट से करें, comma, when a couple is, उसमें कॉमा लगाना है भाई, पीछे लिखा है, इससे पहले लिखा है उसमें कॉमा, फिर कंटिन्यू करना है। When a couple is compared to the points of a compass, when a couple is compared to the points of a compass, हाँ जी, क्या लिखा? जब कवि अपनी प्रेमिका की तुलना वेस्ट इंडीज के मसालों से करे, जब किसी युगल की तुलना प्रकार के नुकीले पॉइंट से करे, या जब, ये इंग्लिश में जो लिखना है वो इंग्लिश में लिखना पड़ेगा, जब ब्रोकन हार्ट की तुलना, ब्रोकन हार्ट की तुलना एक डैमेज्ड क्लॉक से की जाए, डैमेज्ड क्लॉक से की जाए, हाँ जी, when a broken heart is compared to a damaged clock, सभी कंसीट के उदाहरण होंगे, सभी, सभी कंसीट के उदाहरण होंगे।
सभी कंसीट के उदाहरण होंगे। ये किस तरीके का कंपैरिजन है? असामान्य है, स्ट्रेन्ड है, अनयूजुअल है। जब किसी व्यक्ति की तुलना मिर्च मसालों से की जा रही है, प्रकार के दो पॉइंट्स ले लिए उनसे की जा रही है। ऐसा माना गया है कि प्रकार के दो पॉइंट्स से इसलिए कि उनसे किसी को भी नुकसान पहुंच सकता है। हाँ, वो लव में इतना ज़्यादा है कि अपने माँ बाप को भी भूल जाते हैं। दैट इज, हाँ, वो तुलना थोड़ा सा अजीब है। ब्रोकन हार्ट, टूटे हुए दिल की तुलना की है एक डैमेज्ड क्लॉक से, एक घड़ी जो क्या है, रुकी हुई है। हाँ, दिल ब्रोकन हार्ट जब ब्रोकन है तो फील करना बंद कर देगा, रुक जाएगा, वैसे ही जैसे घड़ी रुकी हुई है। कंपैरिजन है, एक मेटाफर है, लेकिन थोड़ी सी अनयूजुअल और स्ट्रेंज है। हाँ जी, ये हमने उदाहरण देख लिए कंसीट के। चलिए जी, अब एक लाइन छोड़ के लिखेंगे। कंसीट मुख्य तौर से, कंसीट मुख्य तौर पे मेटाफिजिकल पोएट्स द्वारा यूज किया गया फिगर ऑफ स्पीच है, किया गया फिगर ऑफ स्पीच है। Conceit is a figure of speech, conceit is a figure of speech chiefly used by, chiefly used by metaphysical poets, metaphysical poets. जैसे, जैसे लिख लें भाई मेटाफिजिकल पोएट्स में, तो एग्जाम्पल के लिए जैसे John Donne, Henry Vaughan, Henry Vaughan, Andrew Marvell etcetera इत्यादि। चलिए जी, ठीक है। कंसीट मुख्यतः अगर आपका सवाल आ जाए कि कंसीट किस एज का जो था वो एक मुख्य ट्रेट था, गुण था, हाँ, मेटाफिजिकल पोएट्री कौन सी सदी में, सेवनटीन सेंचुरी में, है ना, एटसेट्रा। कंसीट, हाँ जी, सेवनटीन सेंचुरी का सबसे, सबसे इंपॉर्टेंट फिगर ऑफ स्पीच था, इंपॉर्टेंट फिगर ऑफ स्पीच था, महत्वपूर्ण फिगर ऑफ स्पीच। सेवनटीन सेंचुरी जो है वो मेटाफिजिकल पोएट्री, क्योंकि 1832 में आपका रोमांटिक एज आ गया था जस्ट बाद में, तो फिर वो अपने आप में है ना, वो भी अपने आप में रोमांटिक वर्ड का मतलब क्या होता है, इमेजिनरी, उनकी कल्पना भी अपने आप में बड़ी अजीब थी, तो वो सारा दौर इसके बाद में वो शुरू ही हो गया। चलिए जी, तो मेटाफिजिकल, अ, कंसीट कौन से पोएट्स ने सबसे ज़्यादा यूज़ किया? मेटाफिजिकल पोएट्स ने। मेटाफिजिकल नाम किसने दिया, इस पे ज़्यादा हम लिख नहीं रहे हैं, मैं बता रहा हूँ, फिर हाँ जब मेटाफिजिकल देखेंगे तब देख लेंगे कभी। हाँ जी, मेटाफिजिकल नाम दिया सैमुअल जॉनसन ने, जो कौन थे? एक क्रिटिक थे, एक आलोचक थे। मेटा का मतलब होता है बियॉन्ड, फिजिकल का मतलब होता है जो हम सोच सकते हैं, तो जो हम सोच सकते हैं उसे बाहर की बातें, उसे क्या बोलते हैं? मेटाफिजिकल बोलते हैं। चलिए लिखें, आ, दो प्रकार के कंसीट, दो प्रकार के कॉन्सीट का यूज होता है। Two kinds of conceits are used, two kinds of conceits are used. हाँ जी, लैंग्वेज के स्टूडेंट को कभी भी टू ऐसे नहीं लिखना चाहिए, याद रखना इस बात को, ठीक है। हाँ, कभी भी टू, न्यूमेरिक टू कभी मत लिखना, ठीक है। टू कैसे लिखना होता है? T W. चलिए, दो प्रकार के कॉन्सीट्स का यूज होता है। नंबर वन लिखें, हाँ जी, पेट्रार्कन कॉन्सीट। हाँ जी, पेट्रार्कन कंसीट, आगे लिखें, वे कॉन्सीट जो पेट्रार्कन सोनेट्स में यूज हुए, बस एक ही लाइन, पेट्रार्कन सोनेट्स में, पेट्रार्कन सोनेट्स में यूज हुए, वे कंसीट जो पेट्रार्कन सोनेट्स में यूज हुए, वो कौन से कंसीट्स हैं? हाँ लिखें आगे, पेट्रार्कन कंसीट के आगे लिखें, conceits used in Petrarchan sonnets, conceits used in Petrarchan sonnets. वे कंसीट जो पेट्रार्कन सोनेट्स में यूज हुए उसे क्या बोलते हैं? पेट्रार्कन कंसीट बोलते हैं, सिंपल है, ठीक है। दूसरा मेटाफिजिकल कंसीट्स, हाँ भाई, दूसरा लिखें मेटा फिजिकल कंसीट्स, जो मेटाफिजिकल पोएट्स के द्वारा यूज किए गए, जो मेटाफिजिकल पोएट्स के द्वारा यूज की गई, those used by the metaphysical poets, those used by the metaphysical poets, those used by the metaphysical poets. हाँ जी, हाँ जी, तो कंसीट इनका एक भाग होते हुए भी इनसे अलग है, इसलिए इसको हम अलग से देखते हैं। भाई कंसीट मेटाफर की एक फैमिली का हिस्सा होते हुए भी उससे अलग है, क्योंकि अपनी स्ट्रेंजनेस के कारण। मैं दोबारा लिख रहा हूं, देखेंगे बोर्ड पर ध्यान से, लिखने की जरूरत नहीं है, बोर्ड पर देखेंगे एक बार ध्यान से। हमारा एक वर्ड था मेटाफर। मेटा का मतलब होता है बियॉन्ड, फॉर का मतलब होता है कैरी करना, जो कहाँ लेके जा रहा है हमें, वहाँ कहीं और लेके जा रहा है, दैट इज मेटाफर। तो मेटाफर में हमने क्या देखा था? सिमली। हाँ जी, मेटाफर में हमने देखा था एल्यूजन, मेटाफर में हमने देखा यस एनालॉजी, और भी देख लीजिए जैसे पर्सोनिफिकेशन, लेकिन मुख्य तौर से कंपैरिजन इन शब्दों से द्वारा हो रहा है। ये चारों शब्द क्या कर रहे हैं? कंपैरिजन कर रहे हैं। तो इन सब के कंपैरिजन जो हैं वो वो कंपैरिजन है जो आम है, जो हमें सुनाई देते हैं, जो हमें दिखाई देते हैं, जो लोग यूज करते हैं, जो रेकरिंगली हमें सुनाई देते हैं, जो हर तीसरा चौथे आदमी से हम लोग क्या हैं, सुन सकते हैं। लेकिन ऐसा कंपैरिजन जो आज तक हमने सुना ही नहीं हो, वो क्या है? वो कंसीट कहलाता है। तो कंसीट इसका भाग होते हुए भी इसके भाग नहीं है, इसलिए बिल्कुल अलग है। अगर हम आप ये सारा लिखेंगे तो कंसीट आपको इस तरीके से लिखना पड़ेगा, क्योंकि ये एक मेटाफर होते हुए भी मेटाफर से बहुत ज़्यादा अलग है, क्योंकि इसका कंपैरिजन अनयूजुअल है, स्ट्रेंज है, अनलाइकली है। कैसा है? हाँ, अनलाइकली का मतलब क्या होता है? अरे भाई अनलाइकली का मतलब नॉट प्रोबेबल, जो संभव नहीं है। चलिए जी, तो ये भाई लिखा हमने कंसीट। नेक्स्ट लिखें, नेक्स्ट लिखें भाई पन।
हाँ जी, किसी शब्द के, किसी शब्द के एक से ज्यादा अर्थ होते हुए कवि का प्ले ऑफ वर्ड्स के लिए, प्ले ऑफ वर्ड्स के लिए उस शब्द का चयन, उस शब्द का चयन पन कहलाता है। उस शब्द का चयन पन कहलाता है। इसको इंग्लिश में लिखना पड़ेगा, लेकिन अभी इसका लिख लें भाई। हाँ जी, a word which has more than one meaning, a word which has more than one meaning, a word which has more than one meaning and is adopted by the poet, and is adopted by the poet for play of words, and is adopted by the poet for play of words. हाँ जी, तो क्या लिखा? प्ले ऑफ वर्ड्स का मतलब है वो शब्दों उस तरीके से, यहाँ पर शब्दों का मतलब खेलना नहीं है, यहाँ पर है क्या मतलब है कि शब्दों का यूज उस तरीके से हो रहा है। जब रॉबर्ट फ्रॉस्ट कहता है कि miles to go before I sleep, तो वहां पर स्लीप का मतलब सोने से नहीं है, वहां पर स्लीप का मतलब डेथ से है। तो एक ही शब्द के कितने मीनिंग हो गए? हाँ, एक से ज्यादा अर्थ हैं, है ना। जैसे हिंदी में, उर्दू में, सब में हम देखते हैं द्विअर्थी शब्द आप ढूंढते हैं, है ना। कबीर यूज करता है कनक कनक, तो वहां पर एक वर्ड का कनक का मतलब कुछ और है, है ना। फिर हम कहते हैं कि सोना एक धातु है, फिर सोना एक क्रिया है। हिंदी में देखते हैं, उर्दू में, हर भाषा में क्या होता है, पन का यूज करते हैं। एक से ज्यादा शब्दों का मीनिंग होते हुए उस शब्द का यूज कवि द्वारा किया जाता है, और उस शब्द का यूज इसलिए किया जाता है कि वहां पर वो उस शब्द के कितने मीनिंग निकल रहे हैं, और वो रीडर को, वो पाठक को, वो एक, अ, जो, अ, स्कॉलर है उसको क्या है, उस शब्द का वहां पर क्या मीनिंग है वो ढूंढना पड़ता है कविता के संदर्भ से, हाँ जी, पोएम के कंटेक्स्ट से, है ना, ढूंढना पड़ता है। जब वो कहता है कि miles to go before I sleep, तो उसका मतलब है उससे पहले दो लाइंस हो जाएगा, वो कहेगा I have promises to keep, मुझे बहुत सारे वादे निभाने हैं और ऐसे बहुत सारे काम हैं जो अभी मुझे मरने से पहले करने हैं। तो एक से ज्यादा शब्दों का वर्ड जो होता है वो क्या होता है? हाँ जी, पन होता है। जैसे हिंदी में क्या हम क्या बोलते हैं, जैसे द्विअर्थी शब्दों को एम्बिगुअस बोलते हैं। क्या बोलते हैं?
एम्बिगुअस का मतलब द्विअर्थी शब्द, ऐसे शब्द जिनके अर्थ कितने हैं, दो अर्थ हैं। तो पन में भी हम क्या करते हैं, ऐसे शब्द जिनका अर्थ कितना होगा, दो अर्थ होंगे, उनका चयन कवि द्वारा किया जाएगा। हाँ जी, किसी शब्द के एक से ज्यादा अर्थ होते हुए कवि का प्ले ऑफ वर्ड्स, शब्दों से खेलना चाहता है। शब्दों से खेलने का मतलब है उसको इंटरेस्टिंग बनाने के लिए हम यूज किया जाता है। जैसे अभी हमने एक बड़ा अच्छा कारण था कि कॉन्सीट का यूज क्यों किया मेटाफिजिकल पोएट्स ने, क्योंकि पहले के मेटाफर और सिमिली बहुत बोरिंग हो चुके थे, वो बहुत साधारण हो चुके थे, हर आम आदमी समझ लेता था मेटाफर क्या है। तो उसी तरीके से प्ले ऑफ वर्ड्स, शब्दों का चयन किया जाता है। लिखें भाई, अब सभी लिखेंगे, pun is pun is the use of the use of words और the use of words with multiple meanings or sounds. हाँ जी, pun is the use of words with multiple meanings or sounds. पन उन शब्दों का चयन है जिनके मल्टीपल मतलब एक से, हाँ, एक से ज्यादा, मल्टीपल मीनिंग्स, और अंडरलाइन कर लीजिए मीनिंग्स और साउंड्स को, मल्टीपल मीनिंग्स हैं और साउंड्स हैं। हम देख रहे हैं साउंड कौन कौन से हैं, वोवल साउंड हैं और कौन से साउंड हैं, कॉन्सोनेंट साउंड। हाँ जी, तो एक ही शब्द के कितने अर्थ निकल रहे हैं भाई, दो अर्थ निकल रहे हैं। लिखें भाई, when someone says, someone says the book is pedestrian, word देखें भाई, when someone says the book is pedestrian, it is an example of pun. It is an example of pun. किताब पेडेस्ट्रियन है।
हाँ जी, क्या लिखा भाई? व्हेन समवन सेज, क्या मतलब हुआ इसका? कहाँ है पन, कहाँ पर है, कौन सा वर्ड है जिसमें पन है? पेडेस्ट्रियन। बताइए क्या है पेडेस्ट्रियन का मतलब क्या होता है? पैदल चलने वाला। पेडेस्टल होता है पगडंडी, पेडेस्टल होता है पगडंडी। आप ये सड़क पे चलते हैं, आपने देखा होगा कि एक, अ, अलग से नैरो एक स्ट्रिप, अ, लगा हुआ है, मतलब एक संकरा रास्ता है वो पैदल चलने वालों के लिए, उसे बोलते हैं पेडेस्टल। और पैदल चलने वालों को क्या बोलते हैं? पेडेस्ट्रियन। तो पेडेस्ट्रियन का मतलब एक तो पैदल चलने वाला, और यहाँ पर पेडेस्ट्रियन का मतलब क्या है? बोरिंग। यहाँ पर पेडेस्ट्रियन का मतलब ऐसा नहीं है किताब पैदल चल रही है, यहाँ पर पेडेस्ट्रियन का मतलब क्या है? हाँ, बोरिंग है। चलिए जी, जैसे लिखें when Robert Frost says, when Robert Frost says miles to go, miles to go before I sleep is an example of pun. कौन सा वर्ड है यहां पर? स्लीप। माइल्स टू गो, बहुत दूर जाना है अभी, सोने से पहले नहीं, किससे पहले? मरने से पहले, डेथ से पहले, मुझे अभी बहुत काम करने हैं। माइल्स टू गो का मतलब क्या है? बहुत काम करने हैं अभी। Miles to go before I sleep. पूरे लाइन क्या थी? तीन लाइंस बताएगा कोई? तीन लाइंस क्या है ये? Famous three lines. Woods are lovely, dark and deep, I have promises to keep, miles to go before I. चलिए, तो ये था भाई पन। पन का मतलब क्या है? एक ही शब्द के कितने अर्थ होंगे? हाँ, तो वो हमें थोड़ा सा कविता के संदर्भ में देखना पड़ेगा कि उस शब्द का मीनिंग क्या निकल रहा है। चलिए जी, नेक्स्ट लिखें, नियोलॉजिज्म। नियोलॉजिज्म, नियो का मतलब नया, लॉजी का मतलब स्टडी। नियोलॉजिज्म एक लाइन है बस। नियोलॉजिज्म लिखो, नए शब्दों का, नए शब्दों का बनना व यूज होना, नए शब्दों का बनना व यूज होना नियोलॉजिज्म कहलाता है। नए शब्दों का बनना व यूज होना नियोलॉजिज्म कहलाता है। Formation of, formation and use of new words, formation and use of new words is known as neologism.
Formation and use of new words is known as neologism. Neologism मतलब हमेशा जब भी नए शब्दों का चयन होता है, नए शब्द बन के आते हैं। कैसे नए शब्द बन के आते हैं? जैसे लिखें भाई, स्पून एंड फॉक से बना स्पॉक। स्पून का मतलब चम्मच, फॉर्क का मतलब कांटा, तो इन दोनों का मिक्सचर एक आता है जिसमें आधा कांटा होता है आधा चम्मच होता है, उसे क्या बोलते हैं? स्पॉक। एक नया शब्द है। जैसे स्मोक और फॉग से क्या बन गया? स्मॉग। स्मोक का मतलब धुआं, फॉग का मतलब कोहरा, तो इन दोनों का मिक्सचर होता है तो उसे बोलते हैं स्मॉग। तो ये क्या है? सारे दो शब्दों से मिलकर बन गए, तो नए शब्द बने बनाए जा रहे हैं। तो जब भी नए शब्द बनाए जाते हैं, नए शब्द जब भी बनाए जाते हैं तो नियोलॉजिज्म है। आज आपके मोबाइल से कितने सारे शब्द नए आ गए। एक वर्ड आ गया सेल्फी, वर्ड तो सेल्फ था, सेल्फ का मतलब क्या होता है? मैं खुद हूं, मैं आईने में देखता हूं तो मैं कौन हूं? सेल्फ हूं। एक वर्ड होता है सेल्फिश, तो सेल्फिश कौन है? जो खुद के बारे में सोचता है। वर्ड था सेल्फ, वर्ड क्या बन गया? सेल्फी। नियोलॉजिज्म है, नए नए शब्द बनकर आते हैं। तो जैसे समय बदलता है, जैसे वक्त बदलता है, वैसे वैसे नए शब्दों का चयन होता। हर सदी में नए शब्द बनते गए, उसे क्या बोलते हैं? नियोलॉजिज्म, नए शब्दों का चयन। एक या दो से ज्यादा शब्द मिलकर कोई शब्द बनाते हैं, वो किसका एग्जाम्पल होगा? नियोलॉजिज्म का। चलिए पढ़ लिखें सिजोरा, इसका उच्चारण क्या है? हाँ, सिजोरा, सी जैसे सिजर, कैंची वाला सिजर नहीं, जूलियस सीजर वाला सिजर, सिजर, सिजर। हिस्ट्री में पढ़ते हैं ना, सिजेरियन, सिजर से बना वर्ड सिजेरियन। वो सिजर पहला दुनिया का बच्चा था जो ऑपरेशन से हुआ था, तो इसलिए सिजर से बना है वो वर्ड। चलिए, सिजरा क्या होता है? पंक्चुएशन है, कॉमा लगाते हैं, डैश लगाते हैं, ये दो लाइंस लगाते हैं, वो सारे क्या हैं? कॉमा है, डैश है, कॉमाज हैं, ये सारे क्या हैं? इन्वर्टेड कॉमाज हैं, ये सारे क्या कहलाते हैं? सिजरा कहलाते हैं। किसके लिए? अब जो इनका यूज है वही इनका यूज रहता है। कैसे? जैसे कॉमा क्या है? आधे सेंटेंस पे पॉज के लिए। डैश क्या है? किसी और चीज को एक्सप्लेन करने के लिए। लेकिन अभी पंक्चुएशन पे हमें नहीं जाना है। सिजरा क्या होता है ये इंपॉर्टेंट है, तो लिखें भाई सिजरा पंक्चुएशन मार्क्स को कहा जाता है, पंक्चुएशन मार्क्स को कहा जाता है जो सेंटेंस में, जो सेंटेंस में पहले शब्द के बाद, जो सेंटेंस में पहले शब्द के बाद या लास्ट शब्द से पहले यूज किए जा सकते हैं, यूज किए जा सकते हैं। हाँ जी, caesura are punctuation marks, punctuation marks which may be used, punctuation marks which may be used, which may be used before the first word, sorry, which may be used after the first word, after the first word and before the last word, after the first word and before the last word. हाँ जी, पहले शब्द के बाद में या लास्ट वर्ड से पहले, जैसे, जैसे भी लिख दें dash, comma, comma, inverted comma, etcetera. ये कॉमा है, ये इन्वर्टेड कॉमा है, ये डैश है, इन्हें क्या बोलते हैं? इन्हें बोलते हैं सिजोरा। सिजोरा किसके मार्क्स हैं? पंक्चुएशन। भाई कॉमा इन्वर्टेड कॉमा तो पता ही है हमारे को, ये डैश पता ही है, बस ये सिजोरा होते हैं और कुछ नहीं होता है। सिजोरा जो है वो किसके मार्क्स हैं? पंक्चुएशन मार्क्स हैं, पंक्चुएशन मार्क्स। हाँ जी, लिख लिया सबने, कुछ है ही नहीं। क्या लिखा? सिजोरा क्या है भाई? पंक्चुएशन मार्क्स हैं, कॉमा है, इन्वर्टेड कॉमा है, डैश है। चलिए जी, तो पन क्या है भाई? पन क्या है? एक ही शब्द के कितने अर्थ हैं? दो अर्थ हैं। तो उन दो अर्थों में से वो पोएट जो है वो बिना ये स्पष्ट किए उस शब्द का यूज करता है ताकि हमें ये अंदाजा लगा सकें। किससे अंदाजा लगाएंगे? कविता के संदर्भ से, पोएम के कंटेक्स्ट से कि वो क्या कहने की कोशिश कर रहा है। कंसीट किसे बोलते हैं? कंसीट एक एक्सटेंडेड मेटाफर है जिसमें मेटाफर की तरह से ही दो अनलाइक चीजों में तुलना होती है, लेकिन उसकी तुलना हाँ असामान्य होती है। लिखें भाई, अनैक्रोनिज्म, एक लाइन है इसमें, कुछ नहीं है। अनैक्रोनिज्म, अनैक्रोनिज्म, क्या होता है एनाक्रोनिज्म? है लिखें, जब किसी व्यक्ति या वस्तु को, जब किसी, जब किसी व्यक्ति या जब किसी व्यक्ति या वस्तु को गलत समय काल में, गलत समय काल में रखा जाए उसे एनाक्रोनिज्म कहते हैं। When a person or play, when a person or thing, when a person or thing is placed in the wrong time period, when a person or thing is placed in the wrong time period, it is known as anachronism. Anachronism. हाँ जी, गलत समय काल में रख दिया जाए तो उसे क्या कहेंगे? जैसे बताइए, जैसे गलत समय काल में कैसे रख दिया जाए? जैसे मैं कहूं कि सत्रहवीं शताब्दी में जॉन डन की एक पोएम में हाँ जी फोन का जिक्र होगा, मोबाइल फोन का जिक्र होगा, तो वो क्या है? एनाक्रोनिज्म है। लेकिन आप कहेंगे कि आया तो अब है तो तब कैसे जिक्र हो गया? कल्पना हो सकती है, इमेजिनेशन हो सकता है। भाई कभी आ, हमने सोचा था कि हम चांद पर जाएंगे, लेकिन चांद पर जाने वाला जो जुमला था एक, एक क्लिशे था कि तू कौन सा चांद पर पहुंच गया, लेकिन आदमी वास्तव में क्या है, चांद पर पहुंच गया। लेकिन उस समय से पहले ही अगर वो इस तरीके की बातें करने लगे तो वो क्या है? वो अनाक्रोनिज्म है। फिर अनाक्रोनिज्म का यूज व्यक्ति करता ही क्यों है? रिलेट करने के लिए। किसके लिए? हाँ, ताकि वो लोगों से क्या कर सके, रिलेट कर सके। समय, हाँ जी, जब किसी व्यक्ति या वस्तु को गलत समय काल में रखा जाए, जैसे, जैसे किसी नॉवल में मूवी या जैसे किसी नॉवल या जैसे किसी नॉवल में मूवी या थिएटर को मेंशन किया जाए जबकि उस काल में वैसा नहीं था। देखिए, भाई आप नहीं देखते हैं भाई, मान लीजिए कि आ, क्या बन रहा है, आज़ादी पर एक फिल्म बन रही है, महात्मा गांधी की एक फिल्म बन रही है, मैंने एक फिल्म बना दी महात्मा गांधी पर, है ना, और मैं बता रहा हूं कि 1910 में महात्मा गांधी भारत आए, है ना, और उस फिल्म में मैंने बताया, मैं फिल्म बना रहा हूं आज, है ना, मैंने बताया कि 1910 में, और उस समय मैंने एक आदमी दिखा दिया जो मोबाइल फोन पर बात कर रहा है, तो अनाक्रोनिज्म है, उस समय तो मोबाइल फोन था ही नहीं, समझ रहे हैं। दूसरा डायमेंशन इसका, एक ऐसी कहानी लिखी मैंने 17वीं शताब्दी की, और 17वीं शताब्दी में दुनिया का जो मैप था उससे अलग मैप मैंने दिखा दिया, एक ऐसा रूट दिखा दिया, क्योंकि फिल्म तो कब बन रही है, आज बन रही है, कहानी कब की है, 300 साल पहले की, तो मुझे वो ध्यान भी रखना पड़ेगा समय और काल कि 300 साल पहले कौन कौन सी चीजें थी, वैसा ही होना चाहिए। लेकिन अगर वैसा नहीं होता तो वो किसका एग्जाम्पल होता है, अनाक्रोनिज्म का। चलिए जी, हाँ जी, जैसे किसी नॉवल में लिखें, like like the mentioning of a movie और theatre in a novel, like the mentioning of a movie or theatre in a novel, mentioning of a movie or theatre in a novel when they were not invented, when they were not invented, जब उनका आविष्कार हुआ ही नहीं था, जब ऐसी चीजें थी नहीं, is an example of anachronism. When they were not invented, जब चीजें थी ही नहीं। तो जैसे मान लीजिए मैं एक बायोग्राफी लिख रहा हूं, है ना, बड़ा ध्यान रखना पड़ता है बायोग्राफी। जैसे मान लीजिए कि मैं विवेकानंद पर मैंने रिसर्च की और बायोग्राफी लिख रहा हूं, तो मुझे ये ध्यान रखना पड़ेगा कि विवेकानंद के समय पर दुनिया का नक्शा क्या था, भारत में कौन कौन था, है ना। आज से 100 साल पहले की बात करूंगा और मैं पाकिस्तान की बात करूं तो पाकिस्तान तो था ही नहीं तब, तब सारा क्या था, ये किसका भाग था। हाँ, तो ऐसा समय और काल, व्यक्ति और वस्तु को गलत समय काल में रखा जाए तो उसे किसका एग्जाम्पल कहेंगे, अनाक्रोनिज्म। हाँ जी, ये भाई हमारा एक पार्ट पूरा होता है Literary Terms का। तो कल हम शुरू करेंगे Literary Froms, ठीक है। जैसे आज एक वर्ड आया था जेनर, तो जेनर देखेंगे और Literary Froms देखेंगे। कुछ और भी अगर दो चार रह गई होंगी तो हम लोग एक्सरसाइज के थ्रू फिर देख लेंगे, ठीक है। Literary Terms यहां तक सभी रिपीट करके लाएंगे, सारा का सारा पार्ट कल एक बार रिपीट करूंगा और फिर हम आगे बढ़ेंगे, ठीक है। चलिए जी, ग्रामर का पार्ट देख रहे थे हम लोग।